JSSCNOTEDIARY चैनल के सभी दोस्तों को जोहार। दोस्तों, आज हम झारखंड के जनजातियों के प्रमुख त्योहारों के बारे में सेट के माध्यम से संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। और दोस्तों, इससे पहले हम झारखंड की जनजातियों से संबंधित संपूर्ण जानकारी के साथ वीडियो बना चुके हैं। और अगर आप ये अभी तक इस वीडियो को नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर झारखंड की जनजातियों से संबंधित वीडियो देख सकते हैं। और दोस्तों, आज झारखंड के जनजातियों के प्रमुख पर्व त्यौहार के बारे में जानेंगे। इससे पहले हम जनजातियों के पर्व के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। दोस्तों, झारखंड के जो पर्व त्यौहार है वो जनजातियों द्वारा बड़े धूमधाम से मनाए जाते हैं और काफ़ी प्रचलित भी हैं। और जनजातियों के लिए ये काफ़ी काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं, क्योंकि इनके जो पर्व त्यौहार हैं ये इनके पुराने परंपरा से जुड़े हुए हैं। और इससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये, ये है दोस्तों कि झारखंड के जनजातियों से जो भी पर्व त्यौहार है उनसे जेएसएससी के एग्ज़ाम में अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो पूरा देखिएगा, क्योंकि हम जो भी जानकारी देंगे वो पूरे डिटेल जान डिटेल के साथ जानकारी देंगे, इसलिए ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए आज का वीडियो सेट शुरू करते हैं। तो वीडियो सेट शुरू करने से पहले जो लोग इस चैनल में अभी नए हैं वो इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को भी क्लिक कर दें, ताकि हम कोई भी न्यू वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके, क्योंकि हम JSSC exam से रिलेटेड ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी से भरी वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए आज का क्वेश्चन सेट नंबर 31 शुरू करते हैं। ये रहा आज का फर्स्ट क्वेश्चन। झारखंड के किस प्रसिद्ध त्यौहार को होली का झारखंडी रूप कहा जाता है? ऑप्शन ए फगुआ पर्व, ऑप्शन बी सरहुल पर्व, ऑप्शन सी सोहराय पर्व या ऑप्शन डी देवउठान पर्व। तो दोस्तों, इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फगुआ पर्व। चलिए इस फगुआ पर्व के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। यह जनजातीय त्यौहार फागुन, फागुन यानी मार्च माह को विदाई देने और चैत माह के आगमन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। पूर्णिमा के दिन अखरा में सेमल की डाली गाड़कर उसके आसपास पुआल रखकर लकड़ियों का ढेर बना दिया जाता है तथा उसमें आग लगाकर रात भर नाच गान चलता है। फिर सुबह किसान उस आग की राख को तिलक यानी टीका लगाकर उसे अपने खेतों में बिखेरने चल पड़ते हैं। इसके बाद सभी नदी, तालाबों या झरनों पर स्नान कर घर वापस आकर ये लोग हड़िया का तापन यानी चढ़ावा और बकरे की बलि चढ़ाते हैं।
लगभग इस दिन सभी उपवास करते हैं और दिन भर एक दूसरे पर रंग डालते हैं और संध्या के समय अबीर गुलाल लगाया जाता है और सभी पुराने जो गिले शिकवे होते हैं भुला दिए जाते हैं। शाम के समय सभी सामूहिक रूप से इकट्ठा होते हैं और फगुआ गीत से सभी दिशाओं में गुंजायमान कर देते हैं। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दूसरा आ, दूसरा, जनजातियों द्वारा सरहुल पर्व किस जन किस समय मनाया जाता है? दोस्तों ये JSSC के कई एग्जामों में पूछा जा चुका है, इसलिए ये क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसलिए इसके डिटेल और इसके आंसर में आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा। ऑप्शन ए चैत माह, ऑप्शन बी सावन सावन माह, ऑप्शन सी फागुन माह या ऑप्शन डी वैशाख माह। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, चैत माह। यह जनजातियों का सबसे बड़ा त्यौहार है जो चैत माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाया जाता है। यह त्यौहार भी प्रकृति के परिवर्तन और उल्लास के स्वागत के रूप में मनाया जाता है। इसे अलग-अलग जनजातियाँ विभिन्न नामों से जानते हैं, जैसे मुंडा और संथाल जनजाति इसे बा पर्व के नाम से जानते हैं। वहीं उरांव जनजाति इसे खद्दी कह खद्दी कहते हैं, तो वहीं खड़िया लोग इसे जाकोर के नाम से जानते हैं। इस पर्व में पाहन द्वारा सरना यानी सखुआ का फूल, जो सखुआ का कुंज होता है उसकी पूजा की जाती है तथा पाहन द्वारा सरना में हड़िया का तापन यानी चढ़ावा और मुर्गे मुर्गे की बलि दी जाती है तथा इसी मुर्गी का मुर्गी का मांस और चावल मिलाकर सुंडी नामक खिचड़ी बनाई जाती है, जिसे प्रसाद के रूप में वितरित किया जाता है। और सभी लोग सरना स्थल से लौटकर अखड़ा अखड़ा में नगाड़ों और मांदरों के मांदरों के धुन पर नाच गान करते हैं और अगली सुबह गांव का बलिष्ठ युवक के कंधों पर पाहन को बिठाकर घर घर घुमाया जाता है, जहां पाहन हर घर के दरवाजे या छप्पर में फूल खोसता है और सबको सुख समृद्धि और शांति का आशीर्वाद देता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थ्री, झारखंड का कौन सा त्यौहार सदानों और आदिवासी दोनों में काफ़ी प्रचलित है? ऑप्शन ए मंडा पर्व, ऑप्शन बी कदलेटा पर्व, ऑप्शन सी बहुरा पर्व या ऑप्शन डी सुरजाही पर्व। तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मंडा पर्व।
यह पर्व वैशाख माह के अक्षय तृतीया को आरंभ होता है। यह महादेव के उपवास का सबसे कठोर पूजा है। यह क्वेश्चन झारखंड के JSSC एग्जाम में पूछा जा चुका है कि किस भगवान का उपवास इस पूजा में की जाती है, इसलिए इस बात को आप लोग याद रखिएगा। और यह पूजा आकर्षक सामूहिक छऊ नृत्य के साथ शुरू होता है। इस पर्व में उपवास रखने वाले जो पुरुष व्रत व्रत होते हैं उनको भगता और महिला व्रती को सोखताइन कहा जाता है। इसके धार्मिक इस इसमें धार्मिक आस्था का कठिन नियमों का पालन करना होता है दोस्तों। और रात्रि में आग जलाकर इन भक्तों को अग्नि शिखा के ऊपर लटकाया जाता है, जो कि काफ़ी कष्टकारक होता है। आ, लोहे से बने हुक हुक से इन्हें लटकाया जाता है, जो देखने में भी काफ़ी दर्दनाक लगता है। फिर इन्हें नंगे पांव अंगारों पर चलना होता है, जो भी एक कठिन कार्य है, जिसे इसे फुल खुदी कहा जाता है। इतने समय तक तक नृत्य गान चलता रहता है। और <clears throat> उल्टा लटकाने की जो क्रिया होती है दोस्तों, उसको धुआसी कहते हैं। चलिए दोस्तों देखते हैं next question, question number four. Jharkhand की जनजातियों में मेढक भूत को शांत करने के लिए किस पर्व को मनाया जाता है? ऑप्शन ए चांडी पर्व, ऑप्शन बी रोग खेदना पर्व, ऑप्शन सी कदलेटा पर्व या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कदलेटा पर्व। चलिए इस पर्व के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। यह जनजातीय पर्व मेढक भूत की शांति के लिए वृक्ष की पूजा करके मनाया जाता है। इसके पीछे मान्यता है कि इसमें इसके मनाने से फसल में कोई रोग नहीं लगता है। इसे मनाने का समय भाद्रपद माह में होता है, जिसे पाहन तय करता है, क्योंकि इसके बाद कर्मा पूजा बड़ा पर्व आता है। इसमें पाहन हड़िया उठाने के लिए घर घर से चावल एकत्रित करता है और एक निश्चित दिन पाहन के साथ गांव के हर घर से एक आदमी जंगल जाता है और लकड़ी काटकर अखड़ा में जमा करता है। इसके बाद पाहन इन लकड़ियों और डालियों की पूजा हड़िया के तापन और मुर्गे की बलि से करता है। फिर इस लकड़ी पर आग लगा दी जाती है और मिट्टी के नए बर्तनों में इसमें मुर्गे और चावल की खिचड़ी बनाई जाती है, जिसे स्थानीय भाषा में ताहरी कहा जाता है और इसे सामूहिक भोज के रूप में खा लिया जाता है।
चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव। हिंदुओं के त्यौहार भाई दूज की तरह झारखंड के आदिवासियों में मनाए जाने वाले त्यौहार को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए भाई भाई भीख पर्व, ऑप्शन बी वंदना पर्व, ऑप्शन सी जावा पर्व या ऑप्शन डी कर्मा पर्व। तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कर्मा पर्व। ये भी जनजातियों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण पर्वों में से एक है, तो इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल जानकारी ले लेते हैं। इस पूजा को राज्य में बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। यह प्रकृति संबंधी त्यौहार भी है। कर्मा पूजा से पहले ही सभी भाई अपनी विवाहित बहनों को ससुराल से विदा कराकर कराकर लाते हैं, लेकिन इस पूजा में माता बन चुकी बहनें भाग नहीं लेती हैं। लेकिन हालांकि उनमें इसमें उन्हें भी बुलाया जाता है। कर्मा पूजा से सात दिन पहले बहनें नदी से स्वच्छ बालू टोकरी में लेकर आती हैं और उसमें सात प्रकार के अनाज बो देती हैं। इन अनाजों में जौ, गेहूं, मकई, उड़द, कुर्थी, चना और मटर होते हैं। पूजा के दिन भाई उपवास रखता है और करम वृक्ष की डाली काटकर जंगल से लाता है। इसे घर के आंगन में गाड़ दिया जाता है। ऐसी ही एक डाली पाहन भी जंगल से लाकर अखड़ा में गाड़ देता है। फिर सभी बहनें सामूहिक रूप से अखड़ा में जो जावा का जो जावा रखी थी डाली में उसे लेकर आसपास पूजा पर बैठ जाती है। जो करम वृक्ष गाड़ा रहता है उसके अगल-बगल में। यहाँ पाहन सबको करम की कथा सुनाता है, जो करम धर्म नामक दो भाइयों की कथा है। अगले दिन करम देवता की पूजा करके घर घर से नदी में विसर्जन के लिए ले जाया जाता है और और रात भर नृत्य गान चलता रहता है और जावा को इसमें आशीर्वाद और कान में फूल खोसकर प्रसाद के रूप में बांटा भी जाता है। दोस्तों देखते हैं next question, question number six. Sohrai पर्व झारखंड की किस जनजाति में सबसे सबसे ज़्यादा बड़ा पर्व माना जाता है? ऑप्शन ए खड़िया जनजाति, ऑप्शन बी हो जनजाति, ऑप्शन सी उरांव जनजाति या ऑप्शन डी संथाल जनजाति। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी संथाल जनजाति। यह पर्व दीपावली के दूसरे दिन मनाया जाता है। इसमें सभी पशुओं को नहलाया धुलाया और गौशाला को सजाया जाता है और उसमें पेंटिंग भी की जाती है, जिसमें रंग के रूप में प्राकृतिक पदार्थों जैसे पत्तियों, चावल, कोयला आदि का प्रयोग किया जाता है। इसमें कृत्रिम रंगों का बिल्कुल भी उपयोग नहीं किया जाता है दोस्तों।
और रात्रि में जो बैल होते हैं उनके सींगों पर तेल और सिंदूर लगाते हैं और काली मुर्गी या सुअर की बलि देते हैं। इसके बाद हड़िया का तापन दिया जाता है। इसे प्रसाद के रूप में वितरित भी किया जाता है। पशुओं के लिए सातों अनाजों से तैयार पखवा खिलाया जाता है, जिसे स्थानीय भाषा में कोहरी कहते हैं। और दोपहर को सभी पशुओं की दौड़ होती है किसी मैदान पे। चलिए दोस्तों देखते हैं next question, question number seven. Jharkhand के जनजातियों द्वारा भगवान को जगाने के लिए किस त्यौहार को मनाया जाता है? ऑप्शन ए, यहाँ थोड़ा सा प्रिंट मिस्टेक है दोस्तों, आप लोग इसे सुधार कर पढ़ लीजिएगा। देसावली त्यौहार, ऑप्शन बी गुरु त्यौहार, ऑप्शन सी जाड़कोर त्यौहार या ऑप्शन डी देवउठान त्यौहार। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी देवउठान त्यौहार। इस दिन घर की महिलाएं आंगन और घर की सफा सफाई करके अच्छी तरह से गोबर से लिपती हैं और फिर खड़िया खोलकर चौखट पुरती हैं। दीवार पर चावल के घोल से से रंग मिलाकर चावल के घोल में रंग मिलाकर देवी देवताओं की तस्वीरें बनाई जाती हैं। घर के सदस्य पुरुष पितरों की पूजा करके चौकी पर देव बिठाकर उनकी पूजा आदि करते हैं। देव उठान संपन्न करने के बाद ही जनजातियों में शादी विवाह के कार्य आरंभ हो जाते हैं। देखते हैं दोस्तों आज का next question, question number eight. जनजातियों द्वारा मनाए जाने वाला जनी शिकार त्यौहार कितने वर्षों के अंतराल पर मनाया जाता है? ऑप्शन ए तेरह वर्षों में, ऑप्शन बी बारह वर्षों में, ऑप्शन सी दस वर्षों में या ऑप्शन डी ग्यारह वर्षों में। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बारह वर्षों में, बारह वर्षों के अंतराल में एक बार मनाया जाता है जनी शिकार। यह जनजातीय शिकार पर्व पूरी तरह से जनजातीय स्त्रियों के साहस और शक्ति प्रदर्शन पर आधारित है, जिसे उरांव भाषा में मक, मुक्का सेंद्रा कहा जाता है। इस अनोखे त्यौहार में निश्चित दिन आदिवासी महिलाएं पुरुषों के वस्त्र पहनकर और हथियार लेकर एक गांव से दूसरे गांव शिकार खेलने जाती है तथा वहां पहुंचकर मुर्गे, बकली, भेड़, बकरे, भेड़, सुअर जो भी इनके सामने आते हैं ये मारते जाती हैं। और इसकी प्रमुख विशेषता यह है कि दोस्तों इन्हें इस इस शिकार करने पर कोई पुरुष या महिला आ, मतलब कोई पुरुष दखल नहीं देता है। और पाहन गांव में मरे पड़े सभी शिकार को अखड़ा में इकट्ठा करता है और इसे गांव भर में बराबर हिस्सों में बांटा जाता है और सामूहिक रूप से पकाकर खा लिया जाता है।
देखते हैं क्वेश्चन आज को, देखते, देखते हैं को, दोस्तों आज का next question, question number nine. Surujahi पूजा में किस चीज़ की बलि दी जाती है? ऑप्शन ए बकरे की, ऑप्शन बी सफ़ेद मुर्गी की, ऑप्शन सी सफ़ेद मुर्गे की या ऑप्शन डी सुअर की। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सफ़ेद मुर्गे की बलि दी जाती है। चलिए इस पर्व के बारे में भी जान लेते हैं। अगहन माह में सूर्य की पूजा सफ़ेद मुर्गे की बलि तथा हड़िए के तापन से की जाती है। इस पर, इस पर्व को बारी या टाण में किया जाता है। इस पूजा में केवल पुरुष ही भाग ले सकते हैं। देखते हैं next question, question number ten. Jharkhand की कौन से त्यौहार मनाने के समय भैंस की बलि देने की प्रथा है? ऑप्शन ए देसावली त्यौहार, ऑप्शन बी नवाखानी त्यौहार, ऑप्शन सी आषाढ़ी त्यौहार या ऑप्शन डी <clears throat> इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए देसावली त्यौहार। <clears throat> यह देवभूत की पूजा है। यह बारह वर्षों में एक बार की जाती है। गांव का भूमिदार बलि चढ़ाता है। इसी क्रम में प्रत्येक वर्ष जो बलियां चढ़ाई जाती है वे हैं बल, बड़ पहाड़ी या मर मरड बुरु के नाम पर सुअर की, सुअर की और भूत के नाम पर भेड़ की और देव देवी देवता के नाम पर बकरा की तथा इष्ट देव के नाम पर मुर्गे की बलि दी जाती है। तो दोस्तों ये था आज का जनजातियों से रिलेटेड पर्व के जो महत्वपूर्ण पर्व हैं उनके बारे में जानकारी थी। तो आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों कुछ पर्व बच, बच गए हैं जो कि एक वीडियो में कर पाना संभव नहीं था, इसलिए इसका एक पार्ट टू भी आएगा। वो वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, इसलिए उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा, क्योंकि JSSC exam में पर्व त्यौहार से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर वीडियो अच्छा लगा, क्वेश्चन का कंटेंट अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा।